ख्रिष्न जरोटकेते सुकाइपनों का अफ़न किसाधि है की पुसाइपोर सूर। आज बसंत बंचीका दिन है। आज आएपने हकुएपने धर कहाँ अपने हकुएपनों काकी सभी दूरु सुछी हो। सबीककार की शानद्यों घर में तो जैसे सरस्वकी माता सरस्विती की शारदा की उसी तेरह नीर सरस्विती नामी देवता भी है जो क्षून की शरी से उत्पनहुण और उन्हों ने एक ऐसा वत्वारल यादे प्रिष्ण जुटन इतने शुर्ची की अपने पत्यों के साथ, अपने गार्वा में, अपने मत्रा में, जो निर सरस्थिती की साधना करता है, जो निर सरस्थिती के आए पंदर करता है, उसको उसके खमी सुखसांती रहे लिए. एक बात के बात है कि आप अपने पास देखते हैं ये खुलकर्मी योग देशपाटने योग और जाला रिखे करनागू बोलते जिन्होंने ग्राम सपावों को ग्राम का अलिपत्य किया है यह ग्राम के बड़े मंतर पीचर देखते हैं यह सब कणोशां को यह होते हैं और यह यायवलकर शुठी के अरस्था यार्जीय को आरराप्द करने वाज़वाते है ता हनुशा लेकर रहा होते हैं था हर स्एलमकर्जि लगाсьी अपने गुलू के लिपास करते हैं विध्याद जिश करते समयं ऐं ऊस यायदीवलकर शुद देखते हैं मेरे घर में संतान होने के लिए क्या करना है? तो, गुरु कहते है कि रोज मेरा शिश्य अगर नीर सरस्vationkładि का सूप का साथ के अगर धर्मे करके तुम्हें अषिरवार देगी आएगा, निश्चे-त्रों से तुम्हार उठमारे संतान होगी, रोज एक शिश्य आएगा, ऐसा उनका दूमने का, तो यान्यवली की ये शिश्य रोज करके एक जाने ने, और उनको उनको स्पनी सरस्विती को माविशिक करने के बार, उनको प्रसार की रूप में अक्षद दे दे के, अश्रवाद दे दे के आते के, ये रोज मारशी राजा की कर गए, तो मारशी थे, उनको अभेबान था, उनने कहा कि यहां, राजा जो है, जिसको संतान होनी है, राजा और नाटी मेरे सामने आए, मैं उनने अश्रवाद देखा, तो राजा कही खापी कर सो गया था, और रोज तुमारे शिश्य आ रहे हैं, तुम जो जो तुम भी करो जो, यागनियल का माता ठान का, वो एक जिवोगी तबस भी थी, उनकी सेटेता में तो उपता थी, उननों स्रैनिकों को बोल कर का, यागनियल का महरशी, अला ने गुरू का शिश्य, मैं यहां आया हूं, और पशिर्वाद यने के लिए आया हूं, राजा और राणी दोनों भी मदमस्त है, उनने कहा, अरे तुम रहो रार्त मारे शिश्य आ रहे तुमारे गुरू भाई तुम भी वहां डालकर चले जावाए, अक्षर जाटाय डालकर, उनको उस्सा आया, और उनने कहा, कि आप मुझे जाने के लिए कहने, मैं तो चले ज आते हैं, तो अक्षर में से चामल रुख के आया, चामल रुख के आया, उसके उपर है चाहन लिकल लेगी, यह देखकर राजा राणी को, क्या हुआ कि यह कैसा हुआ, तो सैनिको ने कहा, कि सुबहर जो रुशी आये थे, उस रुशी नहीं, कि अबर उस लिप्त को पलकर अक्षर डाल की गया, और यह उप गए, तो जो जमीन नहीं है, पलंग के उपर अक्षर को उपा सकता है, तो हमें संतान गया, तो नंबर बन हुआ, भाग के राणा नानी गुदुरू के पास गये, और कहने लगे कि, है गुरू, कल तो तुमने शिश्र भेड़ा था, वो तो हमारी को संतान दे ही चकता है, आप एक बात करो, तुमने बुला लो यहां, और हम उनसे फिर अक्षर डाल देना चाहते हैं, तो गुरू ने का उसमें क्या बात है, मेरा शिश्र में बलाता हूं, उन्होंने यार्नियवल को बुला भी रहा, यार्नियवल गाय है, बोले क्या है गुरू जी का होगी, तो बले यह राजा रानी है, तुमने एकल अक्षर डाले था, उसमें चाहन रुकिया है, तो उसमें विश्रिश क्या बात है, मैं आपकर शिश्य हूं, इतना नहीं कर सकता है, तो क्या बात है, मैं इनको संतान देने के लिए, आपने तो कहा थ कि अभी और मैंने चला रहे, और मैंने क्या है बता दिया, हाँ तो ठीक या, फेकिन अब मैं कह रहा हूँ कि अब उनको वही शूत से अख़र डाले, मैं कहता है, मैं नहीं डालता को, जहाँ अपना अफमान हो, जहाँ गुरू को शिश्य की माननेता नहीं हो, मैं आपने न अधिन नहीं देता हूं। उन्हों ने कहा तुम जो कहोंगे तिरे के यह देते हैं। इस अधमान ये जीवन में याद रखें। कि एक ऐसा हुषि भी होता है जो पतर पे भी चाओ भूगा सकता है। जो संतान देशन निकी किसंता रखता है। उसके मंत्रों में श्रक्ति है। ऐसा वो समझे। अब जो तक नहीं समझें का इसा नहीं होगा, उनने का रही है, ये चांद्रा और पृत्र ये एक परश्तर पानी पी कर रहे है, उसमिन में अगर मैं सोचू, तो मैं देता हूँ, जहां मेरे गुरु को गुरु का मान नहीं है, जहां मंतर का मान नहीं है, आपको दिया हो मंतर का मान नहीं है, जहां उसकी शेचता नहीं है, मैं आपके कहने पर भी नहीं करम नहीं दूँगा, केवल मैं यह चाहता हूं कि ओगे, उस पर शितर चामराइड बत करें, उसके बा नेहीं के दो शीली को अब दोये में वाशन Täihक आई लने करते हैं, रहा हो कश़े और पुर्णे मां पूर का सब्सक्राइख का मैं और मैंने को परकले प्सक्ररे बांते को इअ केले चेह दिया. गूरュ जी भी बहुत सम्झाने लगे कि भी तु कर दे जान देना में घलती के लीए प्रैस्चित पॉर आउओ आप थी कल्दी करने प्रैस्चित देते हैं प्रैस्चित करंगे मैं ज़रूर दाल दूँगा राजा नानी खिर्णम हो गए, अब गुरु को लगा कि एक शिश्य मेरी बात में सुन रहा है, मेरे पास रहे चाख, अब इसको क्या करें, जब राजा नाराज होकर रात रहे, अब चले गए अगर को, क्यों कि दिन धलने वाला का, पि दूसरे दूसरा पुर्शी आने माला ह डालने के लिए इसका राज पुर्शी नहीं है, तो लिट धलते हुए, गुरु ने कहा कि तू नहीं मानेगा, नहीं मानेगा, नहीं मानूंगा नहीं, मैं आपसे एक बात कहता हूँ, क्यों वो बात मेरी बात थिवद्में याद रखे, कि एक गुरु का या मन्तर का जो अ को आप नहीं मान रहे आखितम में गुश्रा स्दाइप साया ओर गुरूवे कहा कि हागि तुने घुरु के बातों को भी नहीं मानए मैं रहागि डुरु के पाल नहीं गुरु के बातों को तुंने हम इन्लहीं का तुराहगार के सकते हैं आक्षटाव में जाता है अकिवात महांат। लेकिन नेकिन उस अधमान को शैहन नहें कर सका जो मंतर का अअधमाण है brightest मैं सबसा है। इसलिए मैं कहता हूँ कि मैं कहता हूँ कि मैं नहीं करता हूँ। आकिभ बात आयगी हुए ज गुरु tap उस एगनेवल्क महाश्री को शाप दे दिया, तो मैं तुन्हें शाप देता हूँ कि तुन्हें आज सच इतनी वीत्या मेरे पास पड़ी है, वह सब तुम भूल दाए, या तुम मेरी दिय भी वीत्या मुझे दे दे, ऐसा उन्होंने कहा, मैं गुरू हूँ, तुम मेरी बात है, हाम कर दे, आजसो उन्होंने कहा, तो मैं एकनेवल्क रैका, ये अधिल-गुरू अप्निया है, इस बार्जी से गुरू-अपनि Ourself इतनी अरश ने पानी छोड दृ, जैसा ही मैं एकनेवल्क रैक्ति पानी छोड़ा acta राठ्य में आंखत्त ठोड़ा में हारा खानस न आपने गुरों ने तो सामदी दिया कि विद्या पुल जाए कि कैसा करें अब हो इतिन मट्ची के शुपता से बैठा राधार सुभे सुर्ज हुग रहा था तुन्हें सुर्ज के देखा सुर्ज के देता थे ब्रभू ट्राकुर्टिक तो आप देवता हैं मैं आपकी चरणा प्रणा करता हैं लेकिन गुरू से शाक्रत करके कि सब गुर्ज के हो इसका प्राइश्य के कुछ हो कि मुझे बताईए उस समय भगवान हनमान जी सुर्य नरायन उनके गुरू है उनके पास पूरो में पश्ची में पाव रखतर सुर्य जैसाई रखतर जाके थे उसे विद्या सिख रहे थे तो विद्या सिखते हुए पताचरा तो वो सुर्य नरायन गौहान को प्राथ्था कि अब गहा कि प्रभू मुझे मेरी जुच्छा है शुर्य नरायन इंकी बासुन नरायन कर पूंसे तो कि उनको विद्या का ज्ञान नहीं था आखिवरू ने एक कि वे पचरकत हन्मान इए के सामने राम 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 भावार।